दोस्तों, दाबेली बनाने के लिए सबसे पहले हम कच्ची दाबेली मसाला बनाएंगे। दोस्तों, kacchi dabeli masala बनाने के लिए सबसे पहले हम पैन में पाँच टेबलस्पून साबुत सूखा धनिया लेंगे। अब उसी में एक टीस्पून जीरा, एक टीस्पून सौंफ, एक बड़ी इलायची, एक दगड़ फूल, एक टीस्पून साबुत काली मिर्च, एक टेबलस्पून लौंग, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा और डेढ़ टेबलस्पून जितनी इमली लेंगे। तो यहाँ हमने सभी खड़े मसाले पैन में ले लिए हैं। अब हम एक कप में पाँच टेबलस्पून सूखा नारियल का बूरा भी लेंगे, जिसका हम बाद में यूज़ करेंगे। अब हमने जो खड़े मसाले लिए हैं उसे हम बिल्कुल धीमी आंच पर लगातार चलाते हुए भून लेंगे। भूनने में हमें डेढ़ से दो मिनट ही लगेंगे और लगातार चलाते रहना ज़रूरी है, नहीं तो कहीं से मसाले ज़्यादा सीख जाएंगे और कहीं से कम सीखेंगे तो मसाले का टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। और एक बात का ध्यान रखना होगा दोस्तों कि मसाला भी हमें परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ ही लेना है, तभी हमारा मसाला बाज़ार जैसा, मैं तो कहूँगी बाज़ार से भी अच्छा बनेगा। तो यहाँ मसालों को भूनते हुए हमें दो मिनट हो गई है। अब हमने जो नारियल का बूरा निकाल कर रखा था वो भी ऐड करेंगे। अब फिर से इसे लगातार चलाते हुए भून लेंगे। नारियल का बूरा जब तक सुनहरा हो जाए तब तक हम इसे भुनेंगे और नारियल को सुनहरा होने में भी डेढ़ से दो मिनट ही लगेंगे। दो मिनट सीखने के बाद यहाँ आप देख सकते हो कि नारियल सुनहरा हो गया है। इससे ज़्यादा हमें इसे ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा सुनहरा ही करना है। तो इसे गैस से उतार लेंगे। यहाँ हमें मसालों को पीसने में जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है। मसाले को हम बिल्कुल रूम टेम्परेचर पर आने तक ठंडा कर लेंगे और इसके बाद ही हम आगे का प्रोसेस करेंगे। अब हमारे मसाले बिल्कुल ठंडे हो गए हैं, जिसे मिक्सी जार में निकाल लेंगे। अब उसी में एक टीस्पून नमक, एक टीस्पून ड्राई जिंजर पाउडर यानी कि सौंठ पाउडर, दो टेबलस्पून चीनी और वन फोर्थ टीस्पून को आधा भरकर साइट्रिक एसिड, मतलब नींबू का फूल या नींबू का सत भी हम इसे कहते हैं, वो ऐड करेंगे। अब पाँच टेबलस्पून काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। दोस्तों, अगर आपको चार से पाँच महीने मसाले को स्टोर नहीं करना हो तो आप सिट्रिक एसिड को स्किप कर सकते हो, ये बिल्कुल भी ऑप्शनल है। लेकिन अगर आपको इसे लंबे समय तक रखना हो तो ये प्रिजर्वेटिव का काम करेगा, तो इसे ऐड करना पड़ेगा। अब इन सभी सामग्री को महीन पीस लेंगे। मसाले का एक भी टुकड़ा नहीं रहना चाहिए, इस तरह से बिल्कुल बारीक पीसेंगे। तो यहाँ हमने मसाले पीस लिए हैं, जिसे मिक्सिंग बोल में निकाल लेंगे। लाल मिर्च पाउडर हम काश्मीरी ही यूज़ करेंगे, जिसे मसाले का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। अभी इसमें और भी सामग्री ऐड करनी बाकी है, तो अब हम इसमें फिर से दो टेबलस्पून चीनी ऐड करेंगे और दो टेबलस्पून नारियल का बूरा भी ऐड करेंगे। अब तीन टेबलस्पून रिफाइंड ऑयल ऐड करेंगे और सभी सामग्री को अच्छे से मिला लेंगे। दोस्तों, इस तरह से बनाया गया मसाला बाज़ार से भी अच्छा बनता है और आप इसे लंबे समय तक फ्रीज़ में स्टोर कर सकते हो। इस मसाले को बाहर ना रखें, नहीं तो इसमें हमने जो बाद में नारियल का बूरा ऐड किया है उसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा और जिसकी वजह से मसाला भी ख़राब हो जाएगा। और तेल भी हमें रिफाइंड ही यूज़ करना है। स्मेल आने वाला तेल जैसे सींग तेल, सरसों का तेल या ऑलिव ऑयल का यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि मसाले में अगर तेल की ज़्यादा स्मेल आएगी तो टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा। मसाले को हम हाथ से ही मिलाएंगे ताकि सभी सामग्री एक दूसरे के साथ अच्छे से मिल जाए। तो यहाँ हमारा झटपट बनने वाला और बाज़ार से भी अच्छा कच्ची दाबेली मसाला तैयार है, जिसे हम सिर्फ सात से आठ मिनट में तैयार कर सकते हैं। अब इसी मसाले का यूज़ करके हम street food style perfect dabeli के लिए आलू मसाला बनाएंगे। यहाँ मैंने पाँच उबले हुए आलू लिए हैं, जिसके मैंने छिलके निकाल लिए हैं। अब आलू को कद्दूकस करेंगे। तो यहाँ हमने सभी आलू को कद्दूकस कर लिया है। अब पैन में डेढ़ टेबलस्पून जितना तेल गर्म करेंगे। जब तेल हल्का सा गर्म हो जाए तब आधा cup homemade dabeli masala add करेंगे। मसाले को हम कुछ सेकंड के लिए ही भून लेंगे, ज़्यादा भुनना नहीं है, नहीं तो मसाले जल सकते हैं। और तुरंत आधा कप खजूर इमली की चटनी भी ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। खजूर इमली की चटनी के लिए आप मेरी चाट चटनी रेसिपी का वीडियो देख सकते हो। मसाला और चटनी अच्छे से मिक्स हो जाए तब तक हम इसे भुनेंगे। अब हमने जो आलू कद्दूकस करके रखा था वो भी ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। आप देख सकते हो कि homemade dabeli masala और खजूर इमली की चटनी की वजह से हमारे मसाले का कलर कितना अच्छा आया है। अब स्वादानुसार नमक भी ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। दोस्तों, हमने मसाले में भी नमक ऐड किया था और चटनी में भी नमक की मात्रा है, तो मसाला चखने के बाद ही हम नमक ऐड करेंगे। तो यहाँ हमारा दाबेली बनाने के लिए मसाला तैयार है। अब मसाले को सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे और अच्छे से स्प्रेड करेंगे। सच में दोस्तों, घर पर बनाए गए दाबेली मसाला से हमारा दाबेली आलू मसाला बाज़ार से भी टेस्टी बनेगा। अब सूखा नारियल का बूरा, अनारदाना और हरा धनिया से गार्निश करेंगे।
देखकर ही लगता है ना दोस्तों कि हमारा मसाला बहुत ही डिलीशियस बना है। अब हम दाबेली बनाने की शुरुआत करेंगे। पाँव को बीच में से इस तरह से कट करेंगे और खजूर इमली की चटनी स्प्रेड करेंगे। तीन से चार टेबलस्पून जितना तैयार किया हुआ मसाला भी ऐड करेंगे। थोड़े से अनारदाना और थोड़ी सी मसाला सिंग भी ऐड करेंगे। आप चाहे तो लहसुन की चटनी और बारीक कटे हुए प्याज के टुकड़े भी ऐड कर सकते हो। तो इसी तरह से मैंने यहाँ चार दाबेली बना करके तैयार कर ली है और बताई गई सामग्री से 10 से 12 दाबेली बनाई जा सकती है। अब दाबेली को बटर लगाकर दोनों बाजू से पलट पलट कर सीख लेंगे। गैस की आंच मध्यम रखेंगे और दाबेली को थोड़ा सा क्रिस्पी होने तक सीख लेंगे। तो यहाँ हमारी बहुत ही डिलीशियस दाबेली तैयार है, जिसे बारीक सेव से गार्निश करेंगे। सच में दोस्तों, इस तरह से बनाई गई dabeli street food दाबेली से कहीं ज़्यादा डिलीशियस बनी है। इस आसान सी dabeli recipe को ट्राई ज़रूर कीजिएगा। मैं धर्मी फिर मिलूँगी ऐसी ही आसान सी रेसिपी के साथ।